Alright hey guys what's up everybody आप सबका वेलकम है मेरे इस चैनल में। मेरा नाम है Saarvendra और यहाँ मैं मैनिपुलेशंस क्रिएट करता हूँ। आप यहाँ वॉच कर सकते हैं मेरी आईडी में जाके। और यहाँ ये बहुत सारे कंसेप्ट मैंने Kiss Day, टेडी डे और जो भी दिन आते हैं उन सब पे बना रखा है। नेक्स्ट है लास्ट है अब वैलेंटाइन के लिए, तो कल होगा लास्ट कंसेप्ट, तो उसके लिए भी रेडी रहना। उसकी पीएनजीज कोशिश करूँगा मैं बहुत जल्दी ही डाल दूँ थोड़ा, ठीक है। और यहाँ जो भी ये कंसेप्ट है इसका आफ्टर एंड बिफोर देख लीजिए आप, और सपोर्ट कर देना चैनल को। नीचे डिस्क्रिप्शन में पीएनजीज भी हैं, जब पीएनजीज डाउनलोड करते हो तो सब्सक्राइब और एक लाइक का बटन भी प्रेस कर देना है, एक या दो सेकेंड ही लगेगा। सो जल्दी से बढ़ते हैं आप tutorial की तरफ। Picsart में जंप करते हैं और जो भी पीएनजीज है नीचे मीडिया फायर में है, नहीं तो वो टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएंगी, तो आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ ये सबसे पहला बैकग्राउंड है जो मैंने इस फ़ोटो में यूज़ कर रखा है। तो ये बीजी है, स्टॉक डेवियन आर्ट्स है शायद। अब उसके बाद जो भी आपने यूज़ करना है, अपने आप को कट आउट करना है अच्छे से और अपने आप को प्लेस कर लेना जहाँ पे भी आपको लगता है कि हाँ मेरी प्लेसमेंट यहाँ पे होनी चाहिए थी या मुझे यहाँ सही लग रहा है, जहाँ भी आपको बेटर लगता है कि हाँ मैं यहाँ पे बेटर हूँ, यहाँ मेरा लुक सही आ रहा है, तो आपको वहाँ पे अपने आप को प्लेस करना है, ना कि वहाँ पे करना है जहाँ आपको नहीं लग रहा हो कुछ, थोड़ा सा भी अटपटा लगे तो नहीं करने का वहाँ, ठीक है। थोड़ा अपने आप को राइट साइड में रखना। राइट साइड में रखने को क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि उससे ये रहता है कि जो जो किस वाले आइकन्स जाएंगे वो साइड में जाएंगे, तो उसके लिए चाहिए ही होगा, ठीक है। अब यहाँ से डन कर दिया है। उसके बाद ऐड फ़ोटो में जाना है और अपने ये वाले जो स्टिकर आइकन है इसे अपलोड करना है, ब्लेंड मोड स्क्रीन करना है और थोड़ा सा फिट बैठाना है कि आपके हाथ के ऊपर ऐसा ग्लो सा आ जाए, थोड़ा थोड़ा एडजस्ट करके देख लेना, वो आ जाएगा, ठीक है। और अगर एक्सेस होता है तो इरेज कर देना, ठीक है। और यहाँ से डन कर देना। उसके बाद यहाँ से ऐड फोटो में फिर आना। अब हेयर्स की जो प्रॉब्लम रहती है बहुत लोगों की है, तो हेयर्स की प्रॉब्लम के लिए ये है पीएनजी कि आपके अगर हेयर कट आउट नहीं है सही से तो इसे ले जाना, अपने हेयर्स के ऊपर प्लेस करना अच्छे से और ठीक हो जाएगा। अब इरेज़र से जो एक्सेस है, ये फालतू की चीज़ें हैं जो हमें नहीं चाहिए, उसे इरेज़ कर देना आप, ठीक है। हेयर परफेक्टली कट आउट हो गए हैं। अब मैंने अपने आ, जो पिक है उसमें हेयर पे भी ड्रॉ कर रखी हैं लाइंस, तो वो ड्रॉ करना बहुत ही सिंपल है यार, उसमें कुछ करना नहीं होता ज़्यादा।
ड्रॉ में जाना और यहाँ से कलर सैम्पलर पिक करना और उससे ये वाला सैंपल कर लेना कलर। साइज़ ले जाना अपना सात या आठ के अराउंड पे, ओपेसिटी पे, ठीक है। अब उसके बाद आराम से यहाँ से ऐसे ऐसे ड्रॉ कर देना। तो जितने बड़े आपको हेयर्स चाहिए आप वो कर सकते हैं, ठीक है। फिर इरेज़र की मदद से इस टाइम जो इरेज़र का साइज़ होगा वो रहेगा थोड़ा छोटा। और यहाँ से आप देखते सकते हैं शार्पनेस कैसे मैं क्रिएट कर रहा हूँ। तो शार्पनेस जैसे क्रिएट करना है इसे, ठीक है। तो यहाँ ये लाइट बिल्कुल अच्छे से मिमिक कर दी है मैंने, कोई प्रॉब्लम नहीं है एक्स्ट्रा, ठीक है। और यहाँ इसे अब सेव करते हैं। अभी लास्ट एक और चीज़ रह गई है जो वो है स्मोक। स्मोक के बिना तो सब कुछ अधूरा है, ब्लेंडिंग ही नहीं हो पाएगी। तो स्मोक लाना और यहाँ प्लेस कर देना। अब बिल्कुल परफेक्ट ब्लेंड हो गया इमेज के अंदर। अब सेव कर देना आप यहाँ से। अब लाइट रूम में सीधा जाना है। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ जाके जल्दी से कर लीजिए। सो यहाँ पे अब जो कलर ग्रेडिंग टोन रहेगा वो रहेगा ब्लू की तरफ और टेंट रहेगा इधर की साइड थोड़ा सा, ठीक है। वाइब्रेंस अप कर सकते हैं क्योंकि आपको अगर ग्लो चाहिए। और उसके बाद विनियट डाल देना, फिर क्लैरिटी रहेगा, टेक्सचर रहेंगे थोड़े। अब आ जाना अपने एक्सपोजर वाले पैनल पे, तो यहाँ से एक्सपोजर, हाईलाइट, शेडोज़ को भी ओपन कर देना और वाइट्स को और ओपन रखना है, ठीक है। अब शार्पनेस डालनी है, अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। नॉइज़ रिडक्शन थोड़ा ऑन रखें और जो मास्किंग होती है वो थोड़ा ज़्यादा रखें। डिटेल कम कर दीजिए अगर आपको कम एमबी में फ़ोटो चाहिए तो, ठीक है। और अब उसके बाद थोड़ा मिक्स में आना है। मिक्स में स्किन टोन को थोड़ा ऊपर कर देना, थोड़ी डल सी लग रही है। हम्म। तो यहाँ ये अब परफेक्ट लग रहा है, तो इसे सेव कर देते हैं एंड सेव टू डिवाइस। और जो भी आप क्रिएट करेंगे उसमें मुझे ज़रूर टैग कर देना, मैं ज़रूर देखूंगा। और हैशटैग Saarvendra ज़रूर यूज़ करना अपनी पिक के नीचे। हैशटैग Saarvendra को मैं फॉलो करता हूँ तो जो भी आपकी फ़ोटो डलेगी वो मेरे प्रोफाइल तक पहुँच जाएगी automatically. So peace and love.